Hey everybody, मैं हूं प्रिया और आप देख रहे हैं फिनोलॉजी लीगल। आज की इस वीडियो में हम इंटरनेट पर अवेलेबल कुछ ऐसे tips and Tricks के बारे में बात करेंगे जिससे कि आप Indian Constitution को और आसानी से याद कर पाएंगे। और इस पूरी वीडियो की जो सबसे फनी ट्रिक है उसे मैंने इस वीडियो के एंड के लिए बचा कर रखा है, तो उसे ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जब भी हम Indian Constitution की बात करते हैं, दो डेट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है 26 नवंबर 1949। अब ये डेट क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इस दिन हमारा Constitution बनकर तैयार हुआ था। On this date we adopted our Constitution. पर क्या इसी दिन से Constitution लागू होना, इनैक्ट होना स्टार्ट हो गया था? नहीं। तो Constitution लागू होना स्टार्ट हुआ था, इनैक्ट होना स्टार्ट हुआ था 26 जनवरी 1950 को। अब इस डेट की ऐसी क्या खासियत है? क्योंकि 26 जनवरी 1929 को इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पहली बार इंडियाज डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस बनाया था, पूर्ण स्वराज की मांग की थी। तो उस डेट को remember करने के लिए 26 जनवरी को हमने Constitution को इनैक्ट किया था। और इसी डेट को सेलिब्रेट करने के लिए हम हर साल 26 जनवरी को रिपब्लिक डे मनाते हैं। तो ओरिजिनली जब Indian Constitution बनकर तैयार हुआ तब उसमें कितने आर्टिकल्स थे? 395 आर्टिकल्स, 22 Parts और 8 schedules थे। बट करंटली Indian Constitution में कितने आर्टिकल्स हैं? 448 आर्टिकल्स, 25 Parts और 12 schedules. बट एक चीज जो तब और अब दोनों में कॉमन थी वो ये कि Indian Constitution दुनिया का सबसे लंबा, वर्ल्ड्स लेंथिएस्ट Constitution है। तो शुरुआत करते हैं schedules के साथ। अब ये schedules क्या होते हैं? ये बेसिकली वो टेबल्स होते हैं जिनमें कुछ एडिशनल डिटेल्स दिए हुए होते हैं जो कि आर्टिकल्स में प्रेजेंट नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप Constitution के आर्टिकल 346 और 347 की बात करें तो वो ऑफिशियल लैंग्वेजेस की बात करते हैं, पर ये नहीं बताते कि कौन-कौन सी लैंग्वेजेस ऑफिशियल लैंग्वेज होती हैं। ये दिया होता है एट्थ शेड्यूल में, जो इंडिया की ऑफिशियल लैंग्वेजेस की बात करती हैं। तो schedules में कुछ एडिशनल डिटेल्स दिए होते हैं। बाय the way, आपको क्या पता है कि इंडिया की कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस है? 22। तो शुरुआत करते हैं schedules के साथ। तो ये है वो 12 schedules. अभी मैं थोड़ा साइड हटूंगी तो ये आपको क्लियरली जूम होके दिखेंगे। पर आपको पता है मेरे स्कूल के मैथ्स टीचर क्या करते थे? वो बच्चों को कोई भी फॉर्मूला या ट्रिक बताने से पहले उन्हें ओरिजिनल तरीके से, डिफिकल्ट तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व करने बोलते थे, ताकि बाद में जब वो ट्रिक बताए तो बच्चों को उसकी इंपॉर्टेंस फील हो। ऐसा ही कुछ मैं आपके साथ करने वाली हूँ। तो पहले हम ये 12 schedules देखेंगे और फिर इसे याद करने की ट्रिक जानेंगे। और जब आप ये ट्रिक सुनेंगे तो आपके आंखों से खुशी की आंसू, टीयर्स ऑफ हैप्पीनेस आ जाएंगे। देखते हैं। तो पहला शेड्यूल बात करता है स्टेट और यूनियन टेरिटरीज की।
दूसरा बात करता है कि किसको कितनी सैलरी या इमोल्यूमेंट्स मिलेंगे। तीसरा बात करता है शपथ ग्रहण की, ओथ्स एंड एफर्मेशंस की। तो हर स्केड्यूल में जो वर्ड हाईलाइट होते जा रहा है इसी को कंबाइन करके ये ट्रिक बना है। तो आपको बस ये वर्ड्स याद रखना है और फिर आपको ये पूरे स्केड्यूल याद हो जाएंगे। इसके बाद चौथा शेड्यूल बात करता है कि राज्यसभा में किस स्टेट से और किस यूनियन टेरिटरी से कितनी सीट एलोकेट हुई है। फिफ्थ स्केड्यूल बात करता है स्केड्यूल एरिया और स्केड्यूल ट्राइब्स की। वहीं सिक्स्थ स्केड्यूल बात करता है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के बारे में। तो क्योंकि इससे पहले हमने शेड्यूल्ड एरियाज और शेड्यूल्ड ट्राइब्स डिस्कस किए हैं, तो सिक्स्थ के जो एरियाज हैं नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज मतलब आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जो स्टेट्स हैं, इन्हें हम अदर एरियाज बोलेंगे। इसके बाद आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेवेंथ स्केड्यूल जो फेडरल स्ट्रक्चर की बात करता है। इसमें डिस्कस किया गया है कि यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर किस तरीके से होगी। और इसी स्केड्यूल में तीन list, union list, state list और कॉन्करेंट लिस्ट भी दिए गए हैं। नेक्स्ट आता है एट्थ स्केड्यूल जिसमें 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस दी गई हैं। और इसके बाद आता है नाइन्थ स्केड्यूल जो लैंड रिफॉर्म्स की बात करता है, validation of certain acts and regulations. क्या आपको पता है कि Indian Constitution का जो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ था जमींदारी सिस्टम को अबॉलिश करने के लिए, इसी के लिए नाइन्थ स्केड्यूल को Constitution में इंसर्ट किया गया था। इस स्केड्यूल में कुछ ऐसे सेंट्रल और स्टेट लॉज हैं जिसे कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। तो एज ऑफ now इस स्केड्यूल में कुछ 280 या 209 लॉज है जिसे कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। इसके बाद टेंथ स्केड्यूल बात करता है डिफेक्शन लॉज की, disqualification on ground of defection की। इलेवेंथ स्केड्यूल बात करता है पंचायत्स की और ट्वेल्थ स्केड्यूल बात करता है म्युनिसिपैलिटीज की। तो अभी जो 12 स्केड्यूल्स आपने देखे, इसे लर्न करने की ट्रिक है tears of old PM, tears of old PM. इसे आप ऐसा याद रखिए कि 12 schedules हैं और ये 12 लेटर्स हैं। इन्हें एक एक करके देखते हैं। तो टी से टेरिटरीज, ई से इमोल्यूमेंट्स, ए से एफर्मेशंस, आर से राज्यसभा याद रखिएगा और एस से स्केड्यूल्ड एरियाज। तो 1 2 3 4 5 ये हो गए आपके 5 schedules. अब फिफ्थ स्केड्यूल में बात हुई है स्केड्यूल्ड एरियाज की और सिक्स्थ में बात हुई है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की। तो इसे आप अदर एरियाज के नाम से याद रखिए। तो फिफ्थ हो गया स्केड्यूल्ड एरियाज और ऑफ का ओ हो गया आपका अदर एरियाज। इसके बाद एफ से है फेडरल स्ट्रक्चर। तो ये किसकी बात कर रहा है? फेडरल स्ट्रक्चर की बात कहाँ की गई है? सेवेंथ स्केड्यूल में। तो सिक्स्थ और सेवेंथ, सेवेंथ स्केड्यूल में आपकी 3 लिस्ट दी गई है और ये यूनियन और स्टेट के बीच में पावर्स कैसे डिवाइड होंगी इसके बारे में बात करता है। इसके बाद ओ से हो गया आपकी official languages, eighth schedule, L से लैंड रिफॉर्म्स, नाइन्थ स्केड्यूल जो 1951 में इंसर्ट हुआ Constitution में।
डी बात करता है डिफेक्शन लॉज की, एंटी डिफेक्शन लॉज की। इसके बाद हम पी और एम देखते हैं। तो पी बात करता है पंचायत की और एम बात करता है म्युनिसिपैलिटी की। तो इस तरीके से आप अपने 12 स्केड्यूल्स को इन 12 लेटर्स से याद कर सकते हैं। 12 स्केड्यूल, 12 लेटर्स। तो आई होप आपको स्केड्यूल याद करने में आसानी होगी। एक और बात बता देती हूँ कि स्केड्यूल्स क्या होते हैं। ये वो एडिशनल डिटेल्स होते हैं, वो लिस्ट, वो टेबल्स होते हैं जो आर्टिकल्स में प्रेजेंट नहीं होते। अब एक क्वेश्चन ये आता है कि जिस तरीके से हमने Constitution में आर्टिकल्स को इंसर्ट किया है, उसी तरीके से हमने इन स्केड्यूल्स को क्यों नहीं इंसर्ट किया? क्योंकि जब हमने Constitution इनैक्ट किया था तभी वो इतना लेंदी था। आपको पता है इनैक्टमेंट वाले दिन Constitution में कितने वर्ड्स थे? One lakh forty five thousand words थे हमारे Constitution में। इसमें अगर आप इन स्केड्यूल्स को भी इंसर्ट कर देते तो हमारा Constitution कितना कॉम्प्लिकेटेड और कितना लेंदी हो जाता। इसलिए सिंप्लीफाई करने के लिए Constitution को आर्टिकल्स, Parts और schedules में डिवाइड किया गया है। अब बात करते हैं दूसरी ट्रिक की। तो 1946-47 में जब इंडिया की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली पहली बार बैठी थी Constitution बनाने के लिए, तब उन्होंने दुनिया भर के Constitution से इंस्पिरेशन ली थी। इसमें से कुछ देश ऐसे थे जो नए-नए आज़ाद हुए थे, नया-नया Constitution था। वहीं कुछ देश, कुछ Sources ऐसे थे जिनका Constitution बहुत पुराना था। पर मेनली हमने इन 11 Sources से इंस्पिरेशन ली थी, इन 11 Sources से फीचर्स लिए थे। For example government of India act से हमने कुछ फीचर्स लिए, यूएस Constitution, यूके Constitution, ऐसे अलग-अलग Sources से हमने इंस्पिरेशन ली। पर जब भी एग्जाम में ये पूछा जाता है कि कोई स्पेसिफिक फीचर किस सोर्स से लिया गया है, तो ये याद करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और इसी में हेल्प करेगी आपकी दूसरी ट्रिक, जो आपको Sources याद करने में हेल्प करेगी। चलिए देखते हैं इस ट्रिक को। तो सबसे पहले बात करते हैं आयरिश Constitution की। तो इससे जो हमने फीचर्स लिए हैं उसे याद करने के लिए आप इस स्टेटमेंट को याद कर लीजिए, Alice DP is number one. Funny है ना? अब ये स्टेटमेंट देखकर इस ट्रिक को जज मत करिए, या तो ये Sources याद कर लीजिए या फिर ये आसान सा स्टेटमेंट याद कर लीजिए। वैसे ये स्टेटमेंट ज़्यादा ईजी लगता है। तो चलिए अब इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं ये देखते हैं। तो एलीज हो गया इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, डीपी हो गया directive principle of state policy, और नंबर वन ये हो गया nomination of members to Rajya Sabha. तो ये जो तीन फीचर्स है आप इस एक स्टेटमेंट से याद कर सकते हैं। ये तीनों फीचर्स हमने लिए हैं आयरिश Constitution से। दूसरा है यूके का Constitution, ब्रिटिश Constitution. तो इसके फीचर्स याद करने के लिए मेरे पास दो स्टेटमेंट्स हैं। वैसे वीडियो देखते देखते आपको भूख लग गई होगी, तो ये लीजिए पार्ले बिस्किट, इसी में यूके के फीचर्स हैं। पा से हो गया पार्लियामेंट्री सिस्टम, आर से हो गया रूल ऑफ लॉ, एल से हो गया लॉ मेकिंग प्रोसीजर, इसके बाद बिस्किट के बाय से हो गया बाई कैमरलिज्म और फिर है सिंगल सिटीजनशिप। इन्हीं फीचर्स के लिए जो दूसरा स्टेटमेंट है वो है SINBI is a complex law. तो सिन से हो गया सिंगल सिटीजनशिप, बाय से हो गया बाई कैमरल पार्लियामेंट्री सिस्टम, कॉम्प्लेक्स के कॉम्प से याद रखिए कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, और लॉ से याद रखिए लॉ मेकिंग प्रोसीजर। तो यूके के फीचर्स याद करने के लिए आपके पास दो ऑप्शंस है, पार्ले बिस्किट और SINBI is a complex law. वैसे पार्ले बिस्किट मुझे ज़्यादा कैची लगता है। इसके साथ ही ब्रिटिश Constitution से हमने एक और बहुत इंपॉर्टेंट फीचर लिया है, वो है रिट्स का। अब ये रिट्स क्या होते हैं ये समझने के लिए आप मेरे इस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने बहुत सिंपल तरीके से रिट्स क्या होते हैं ये समझाया है। नेक्स्ट हम देखेंगे यूएस का Constitution. तो रिसेंटली यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस काफ़ी चर्चा में रहे हैं, तो उसी से आप इस स्टेटमेंट को रिलेट करिएगा। President needs fund for removal of present vice president and जजेस इन यूएसए। अब इस स्टेटमेंट से हम ये फीचर्स डिराइव करते हैं। तो प्रेसिडेंट से हो गया प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो इंडिया में जो president as supreme commander of armed forces का जो कंसेप्ट है ये हमने यूएस Constitution से लिया है। फंड से हो गया fundamental rights. तो Constitution का one of the most important parts, part three fundamental rights का इंस्पिरेशन यूएस से ली गई है। नेक्स्ट है रिमूवल, जिसे इम्पीचमेंट भी कहते हैं। तो इम्पीचमेंट का कंसेप्ट भी यहाँ से आया है। इसमें प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट भी आता है और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस का इम्पीचमेंट भी इन्वॉल्व है। फिर प्रेसिडेंट से आप प्रियम्बल याद रखिए, इसके बाद वाइस प्रेसिडेंट का कंसेप्ट और जजेस से आप इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी याद रखिए। तो ये फीचर्स हमने यूएस से लिए हैं। नेक्स्ट आता है कनाडा का Constitution. तो इसके लिए भी एक बहुत कैची और बहुत सिंपल लाइन है, वो है can I know feds address. बहुत सिंपल है और आसानी से याद हो सकता है। अब इसमें से फीचर्स देखते हैं। तो कैन से आप कनाडा याद रख सकते हैं कि ये स्टेटमेंट कनाडा से रिलेट करता है। फिर फेड से आप फेडरल सिस्टम याद रख सकते हैं। तो federation with a strong centre का कंसेप्ट यहाँ से लिया गया है। एट से हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट की एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन और रेस्ट से हो जाएगा सेंटर की रेसिड्यूरी पावर्स। और ये सारे फीचर्स आप can I know feds address से याद रख सकते हैं। तो इस सेकेंड ट्रिक में हमने जो भी कैची स्टेटमेंट डिस्कस किए हैं उससे आप आयरलैंड, यूके, यूएस और कनाडा के Sources बहुत जल्दी याद कर पाएंगे। इसके साथ ही बाकी Sources से हमने कौन-कौन से फीचर्स लिए हैं ये मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Constitution के Parts के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ओरिजिनली Constitution में 22 Parts थे, बट एज ऑफ now हमारे पास 25 Parts हैं। तो तब से लेकर अब तक Constitution में काफ़ी सारे चेंजेस हुए। तो जब भी Constitution में कोई नया पार्ट इंसर्ट करना होता है या नया कोई आर्टिकल लाना होता है तो उसे अल्फाबेटिकली इंट्रोड्यूस किया जाता है। जैसे Part 9A of the Constitution, part 9B of the Constitution, article 21A। तो अल्फाबेटिकली इन न्यू चेंजेस को इंसर्ट किया जाता है ताकि Constitution का जो अरेंजमेंट है वो अफेक्ट ना हो। तो इन 25 Parts को इजीली कैसे याद रखना है इस बारे में है ये ट्रिक। तो चलिए अब आपके स्क्रीन पर जो एक स्टेटमेंट आने वाला है उसे आराम से और एंजॉय करके देखिएगा। तो Indian Constitution के जो 25 पार्ट है इन्हें एक साथ याद करना थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है, इसलिए इस ट्रिक में हम तीन mnemonics डिस्कस करेंगे। आपको इन तीनों में से जो पसंद आए आप उसे याद कर लीजिए। तो जो पहला mnemonic है उससे हम ये 25 पार्ट एक साथ याद करना ट्राई करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करें, ध्यान से देखिएगा। You can fly directly from US, UP, meet child, Shyam, Ram. Fruit taste sweet to eat, so only eat Maggi as tasty snack. तो इस स्टेटमेंट के हर फर्स्ट लेटर से आप 25 पार्ट को बहुत आसानी से याद कर पाएंगे। पर हो सकता है कि ये mnemonic बहुत लंबा हो, इसलिए हम दूसरे mnemonic को देखेंगे जिससे आप 7 Parts को पार्ट 11 से लेके 16 तक को बहुत आसानी से याद कर पाएंगे। तो चलिए इसे देखते हैं। बहुत सिंपल एक नॉर्मल फ्रेज है, read from the start to end please. तो 7 Parts इस एक सेंटेंस से, read from the start to end please, और इस एक फ्रेज से आप पार्ट 11 से लेके 16 तक के Parts याद कर सकते हैं। अब बात करते हैं तीसरे mnemonic की जिससे आप 17 से लेकर 22 तक के पार्ट याद कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही सिंपल वर्ड है, लीमैट्स, L E M A T S। अगर आप सिर्फ इसे याद रखेंगे तो 17 से लेकर 22 तक के पार्ट याद कर सकते हैं। तो इस ट्रिक में हमने जाने तीन mnemonics. जो पहला था उससे आप 25 के 25 एक साथ याद कर सकते हैं। दूसरे में आप read from the start to end please इस एक लाइन से 11 से 16 तक के पार्ट याद कर सकते हैं। वहीं तीसरा mnemonic एक सिंपल वर्ड लीमैट से आप बाकी बचे हुए Parts याद कर सकते हैं। तो इसमें से आपको जो पसंद आए आप वो यूज कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो कुछ tips और Tricks के ऊपर। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज के इस फन वीडियो में भी आपको कुछ नया सीखने को मिला हो। अगर हाँ तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करिए ताकि वो भी एग्जाम में अच्छे नंबर पा सके। और ऐसे और इंटरैक्टिव कंटेंट के लिए आप मुझे मेरे Instagram पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे हम बहुत सारे करंट अफेयर्स को कवर करते हैं क्विजेस के साथ, पोल्स के साथ। और ऐसी ढेरों वीडियोस पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो। That's it for now. See you in the next class. Bye bye.